नमस्कार मित्रों आज के वेडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूँ कि मकर रासी वालों का आज का दिन यानी की 12 अगस्त 2020 का दिन कैसा बीतेगा आज के दिन आपके जीबन में क्या क्या पडिवर्तन क्या क्या बदलाब होगा अगर आप ये जानना चाहते हैं तो इस वेडियो को बड़े ही ध्यान से आपको सुनना होगा इस वेडियो के अंत में आपके आज के दिन का भाग्यसाली रंग भाग्यसाली अंक और उपाई है तो आप उसे भी देखें सुनें और फोलो करें ताकि आज के दिन आपके जीब से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें इस वीडियो के नीचे जे बजरंग बली कमेंट कर दें और साथ में इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें मित्रों अगर आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टाग्राम का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्सन बॉक्स में है तो आप लिंक पर क्लिक करें और इंस्टाग्राम पे आप मुझे फॉलो कर लें तो अब हम आगे बढ़ते हैं सब से पहले मैं बात करने वाला हूं आपके आज के दिन के धन संपती के बारे में मित्रों पैसों के दृष्टी कोन से आज का दिन आपके लिए बहुत जयादा बहतर और सांदर है। आप मेंसे जिन लोगों ने आज से पहले कहीं भी धन संपती का निबेस किया था तो आज के दिन पहले किये गए निबेस के वजह से आपको पैसों का फाइदा बहुत जयादा होगा और आज के दिन आपके जीवन में पैसों की कहीं कोई शमस्या नहीं होगी वैसे अगर आपके घर पडिवार की बात करें तो पडिवारिक जीवन के दृष्टी कौन से आपका शमय सामाईने से थोरा सा नीचे है आज के दिन अपने घर पडिवार में अगर आप कोई पडिवर्तन करते हैं कोई बदलाब करना चाहते हैं तो पडिवर्तन करने से पहले अपने घर वालों से आप बात करें और घर वालों से बात करने के बाद ही आप कोई पडिवर्तन करें अन्य था आज के दिन आपके घर पडिवार का माहौल खराब हो जाएगा इसके बाद है आपका प्रेम शंबंध है तो प्रेम शंबंध के दृष्टी कौन से आपका समय अच्छा बीतेगा आज के दिन अगर अपने प्रेमी या अपनी प्रेमिका से आप मुलाकात करते हो तो आज के दिन आप अपने दिल की बातें अपने प्रेमी या अपनी प्रेमिका से सेयर कर सकते हैं इसमें कहीं कोई पड़ेसानी नहीं होगा लेकिन अगर आपके कामकाज की ओर देखा जाए तो कामकाज के दृष्टी कौन से आपका शंबंध है सामाननी रहेगा आज के दिन अगर अपने कामकाज में अपने काड़े अच्छत्र में आप कोई पड़िवर्तन करना चाहते हैं कोई बदलाब करना चाहते हैं तो पड़िवर्तन करने से पहले अपने कामकाज के बारे में आप सारी जानकाड़ी प्राप्त करें और सारी जानकाड़ी प्रा समय अच्छा बितेगा आज के दिन आपके जीबन साथी का सहयोग आपको बहुत ज्यादा मिलेगा और जीबन साथी के सपोर्ट उनके सहयोग के वजह से आज के दिन आपके बैबाहिक जीबन में कहीं कोई पड़ेसानी नहीं होगा आजी के दिन आपके लिए सुभ रंग है लाल और मैरून आजी के दिन आपके लिए भाग्यसाली अंक है पांच यनी की फाइब दोस्तों आज के दिन अपने समय को भिहतर और सांदार बनाने के लिए एक मंत्र है उस मंत्र का जब आप कम से कम 11 बार करें आपका शमय सांदार हो जाएगा वो मंत्र है ओम गंगन पत ये नमह इस मंत्र का जप अगर आप आज के दिन कम से कम 11 बार करते हैं तो आपका शमय सांदर हो जाएगा तो इस वेडियो को आप लाइक कर दें इस वेडियो के नीचे हर हर महादेब कमेंट कर दें साथ में इस चैनल को आप सबस्क्राइब कर दें धन्यवाद